हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती के भर्तियों, ध्यानपूर्वक सुन लो मेरी बात एक कि भैया जो आप लोग मांग कर रहे हो लगातार भ्रष्टाचारिता को रोकने के लिए CBI जांच होनी चाहिए, एसटीएफ की निगरानी इस पर होनी चाहिए, काउंसलिंग के समय धरपकड़ होनी चाहिए, ऐसे लोगों को पूरे अच्छे तरीके से क्रियाकलाप करनी चाहिए। बहुत बहुत चीज़ें हैं, लोगों ने पीडीएफ बनाना शुरू कर दिया है, लोगों के रिज़ल्ट अभी तक लोग लगभग एक लाख छियालीस हज़ार लोगों के रिज़ल्ट चेकआउट हो रहे होंगे सभी लोगों की। कई कई लोग की मांग अपने हिसाब से अलग-अलग है, लेकिन मेरा एक ही बात कहना है, ध्यान से सुन लीजिए। भर्ती को रद्द करने की और स्टे करने की मांग जो है ना, वो पूर्णतः गलत है। किसी लोग, बहुत लोगों को बुरा लग सकता है, आप आ, कुछ भी बोल सकते हैं कमेंट सेक्शन में आके, लाइक डिसलाइक कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर वाजिब तरीके से देखा जाए तो ये दो मांगे जो है ना, ये पूर्णतः गलत हैं। मानते हैं सभी लोगों के समक्ष सारी चीज़ें हैं, भ्रष्टाचारिता हुई है, बहुत अच्छे से हुई है। मैं कहता हूँ किसी भी परीक्षा में अगर एक भी भ्रष्ट व्यक्ति पाया जाता है तो वो भ्रष्टाचारिता के ही अंतर्गत आता है। ये नहीं बोलेंगे अरे एक ही तो किया है, नहीं बोलेंगे। हुआ है तो चाहे एक किया हो चाहे दस किया हो, भ्रष्टाचारिता हुई है। पेपर का जो भी वायरल हुआ है वो हुआ ही है, सबके समक्ष है। नहीं हुआ होता तो परीक्षा के बाद कई कई सेंटर्स में, चाहे मिर्ज़ापुर में आपने देखा होगा, कई लोग क्यों जेल गए होते, हुआ तो है, ठीक है, और ये सबके समक्ष है। लेकिन भर्ती को रद्द करने की मांग, भर्ती पर स्टे लेने की मांग, ये पूर्णतः गलत है। निजी स्वार्थ के वशीभूत होकर क्रियाकलाप किसी को नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि पिछले डेढ़ वर्षों से जो व्यक्ति रातों दिन मेहनत करके इस परीक्षा में अपनी, मतलब कह सकते हैं कि चरम स्थिति पर मेहनत जिन्होंने की, जो चाहते थे कि अपने माता-पिता के सूखी हुई आंखों में एक चमक दे सके, उन्हों वो आज इन डेढ़ वर्षों के संघर्ष, मैं, मैं बोलता हूँ कि मानसिक प्रताड़ना की चरम सीमा को झेलते हुए आज तक वो बने हुए हैं इस भर्ती प्रक्रिया में, तो उनका हक है वो नियुक्ति पत्र लेंगे और उनको मिलना ही चाहिए, ठीक है ना। तो व्यक्तिगत स्वार्थ के वशीभूत होकर काम न करें। बहुत लोग व्यक्तिगत स्वार्थ के वशीभूत होकर पचहत्तर जिलों की वरीयता भर चुके हैं, उनसे निवेदन लगातार किया जा रहा था, नहीं माने। यहाँ पर भी मैं निवेदन करूँगा, मुझे पता है नहीं मानेंगे, लेकिन मेरा जो काम है वो तो मुझे करना ही है, ठीक है। तो बस एक ही निवेदन है आप लोगों से कि ये क्रियाकलाप ना करें। बहरहाल जो काम हुआ है तो वो हुआ है। अब यहाँ देखिए, लोग आए दिन लगातार पोस्ट क्रिएट करते रहते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि 135 से ऊपर वालों को सम्मानित किया जाए या परीक्षा रद्द किया जाए। भैया सम्मानित किया जाए, उनके ऊपर कार्रवाई हो, गिरफ्तारी की जाए, लेकिन जो परीक्षा रद्द करने वाली बात है ना, वो पूर्णतः गलत है। मैं इसका पूरी तरह खंडन करता हूँ। परीक्षा रद्द किसी प्रकार से भी नहीं होना चाहिए।
आज आप परीक्षा रद्द कर देंगे जो पिछले डेढ़ वर्षों से ऊपर से इस भर्ती परीक्षा की आशा लगाए थे, अपना डेढ़ वर्ष जिन्होंने इस भर्ती प्रक्रिया के होने का इंतज़ार में अपना झोंक दिया है, बिना किसी और चीज़ों की तैयारी करते हुए, बिना किसी और चीज़ की आशा करते हुए, बस इसी भर्ती प्रक्रिया पर अपना पूरा दावेदार, दावेदारी लगाई है। आप तो आसानी से बोल दो कि रद्द हो जानी चाहिए, लेकिन इन डेढ़ वर्षों का आप खामियाजा दे पाओगे उनको? इसका मूल्यांकन, इसका मूल्य चुका पाओगे? जो लोग डेढ़ वर्षों से लगातार इस भर्ती प्रक्रिया के लिए लगे हुए हैं, उनका आप मूल्य एक तिनका भी नहीं चुका सकते। तो किस प्रकार से आप बोलते हो भैया रद्द कर दो? मानता हूँ आप फेलियर हो, आप फेल हो चुके हो, आपका गुणांक एकदम न्यूनतम है, लेकिन परीक्षा रद्द करने की मांग क्या ज़रूरी है कि आप अगली बार पास ही हो जाओगे? क्या ज़रूरी है अगली बार आपके गुणांक अच्छे ही आ जाएंगे? तो क्यों रद्द कर रहे हो भैया जो लोग योग्य हैं? और ये बात है कि जितने लोग सफल हैं उसके कंपैरिजन में भ्रष्टाचारी लोग ज़्यादा नहीं हैं, ये भी जान लो, बहुत ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन हैं तो हैं। ये बात का कोई खंडन नहीं कर रहा है, हैं तो हैं, लेकिन रद्द वाली बात व्यक्तिगत तौर पर नहीं होनी चाहिए। अब कई ढेर सारी चीज़ें इसमें हैं, कई लोग आवाज़ यहाँ पर उठाए जा रहे हैं हर जगह न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से। मैं कहता हूँ कि आज का ये जो भ्रष्टाचारिता का क्रियाकलाप जो है ना, इसमें मीडिया का सबसे बड़ा सहयोग होना चाहिए। मीडिया बस ट्विटर पर लिख दे रही है, भैया जाके इंटरव्यू लो ना, किसने मना किया? आपके पास सब लोग, सब अभ्यर्थी मिलकर रिजल्ट भेज दे रहे हैं, सारी क्रियाकलाप करते हैं, तो आप जाते क्यों नहीं हो? देखिए मुख्य रूप से अगर मैं बताऊं तो मीडिया जो है अपना मेन रोल प्ले करे यहाँ पर, उन्हीं की सबसे मजबूत पैरवी होगी तो ही। देखिए अड़सठ पाँच सौ में क्या हुआ था, मीडिया ही सबके समक्ष सारी चीज़ें लेकर आई थी, आगे हुआ क्या क्या नहीं हुआ आप ज्ञान देने वाले हैं, आप लोग ज्ञान दे सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट चीज़ क्या हो सकती है, आप कितना भी मेहनत कर लीजिए, ट्विटर पर कुछ भी कर लीजिए, जब तक मीडिया साथ नहीं देगा तब तक कुछ नहीं होने वाला है। मेरे यार मित्रों ध्यानपूर्वक सुन लो। यहाँ पर चंद्रमणि शुक्ला जी ने यहाँ पर देखिए आर नाइन के जो आपके एंकर हैं, इन्होंने बोला है, उनहत्तर शिक्षक भर्ती पर मेरा ये सुझाव है कि परीक्षा के टॉपर्स को नियुक्ति पत्र मुख्यमंत्री के कर कमलों से दिलाया जाए, साथ ही टॉपर्स मंच से अपनी सफलता की कहानी भी बताएं। वहीं जो एक परिवार के कई लोगों ने अद्भुत सफलता पाई उनके माता पिता को भी सम्मानित किया जाए। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये, और ये कि आप चाहे इसको किसी प्रकार से भी लें, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। कम से कम मुख्यमंत्री जी को भी तो ये पता चले कि हम जो योग शिक्षक की बात कर रहे थे वो योग्य शिक्षक, देखिए एवरेज होगा बंदा, चाहे वो अपनी मेहनत से 120 नंबर लेके आया हो, चाहे वो 100 नंबर लेके आया हो, चाहे 90 नंबर लेके आया हो, चाहे सत्तानवे नंबर लेके आया हो, ये मेहनती हैं। और इसी पर अगर किसी ने भी 90 नंबर भी लाया है, सत्तानवे नंबर भी लाया है, 100 नंबर लाया है, 120 नंबर लाया है, गलत तरीकों से लेकर आया है, तो वो सीधे बाहर होना चाहिए ही चाहिए, इसकी जांच होनी ही चाहिए। एक बात एकदम स्पष्ट कर लीजिए। लेकिन भर्ती प्रक्रिया को रद्द करके स्टे लगाकर, तो ये पूर्णतः असत्य है, गलत है।
भैया जब स्टे करना है, क्रियाकलाप करनी है, तो अभी पुरानी जो भर्तियाँ हुई हैं पिछले सालों, कई सालों में, वो लोग अब क्यों निकाले जा रहे हैं फर्जी लोग? तो फर्जी लोग कभी भी जाएंगे, वो निकाल बाहर तो होंगे ही होंगे, इस बात को तय मानिए। नौकरी नहीं, देखिए यहाँ तक होता है कि देर तो रहती है न्याय में, लेकिन अंधेर नहीं होता। एक लोग अभी आपने न्यूज़ सुना होगा कि इकतीस मार्च को वो अपने जीवन के पूरे जितना भी उनका कार्यकाल था कंप्लीट करके रिटायर होने वाले थे शिक्षक पद से। तीस मार्च को पता चला कि उनकी जितनी भी डिग्रियां हैं सब फर्जी हैं। अब सोच लीजिए, उन्होंने अपने जीवन काल के साठ वर्ष पूर्ण कर लिए नौकरी के, मैं कह रहा हूँ जो है उम्र सीमा के अपना कंप्लीट कर लिया जो साठ वर्ष में रिटायरमेंट का होता है, तब तक कोई जानने नहीं पाए, रिटायरमेंट का लास्ट डे पता चला। तो क्या होगा, जितनी चीज़ें उनको मिलनी चाहिए थी नहीं मिलेगी, पेंशन सारी बंद हो जाएगी और रिकवरी होगी, घर द्वार तक नीलाम हो जाएगा भैया। तो ये मत सोचना कि समाज में फर्जी तरीके से अपना वर्चस्व बना लोगे तो जीवन ऐसे कट जाएगा, नहीं कटेगा। अंतोगत्वा जो समाज में पूरी बनी बनाई इज्जत है ना जीवन भर की, जब बुढ़ौती आएगी भैया, गलत तरीके से पहुँचो तो गलत तरीके से अच्छे तरीके से निकाल भी दिया जाएगा वो। तो इस बात को बहुत ध्यान से समझ लेना। और योग्य अभ्यर्थियों के साथ जिन जो लगातार खून पसीना एक करके पढ़ाई कर रहे हैं, उनके जगह पर अगर तुम गलत तरीके से नौकरी लेने की कोशिश कर रहे हो तो कभी सफल नहीं हो पाओगे जीवन में। इस बात को बहुत अच्छे से याद कर लो। कई लोग यहाँ पे पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ जी यहाँ पर उन्होंने एकदम स्पष्ट बोला है, सबको टैग किया है, पीएमओ इंडिया को, सबको, निशंक को, आपके जो एचआरडी मिनिस्टर हैं उनको, योगी जी के ऑफिस को, सिम्मे ऑफिस को, कृपया संज्ञान लें जिस व्यक्ति ने टेट में तिरासी और सुपर टेट में 143 कैसे आ सकते हैं, सबको यहाँ पर कार्रवाई करने की बात की जा रही है। यहाँ पर मार्कशीट है। अगर मैं रिजल्ट की बात करूँ तो मैक्सिमम लोगों के यहाँ देखिए मार्कशीट है। अब कई लोग बोल रहे हैं 135 नंबर, 120 नंबर, 130, भैया सबकी जांच हो ना, मैं कौन सा मना कर रहा हूँ यहाँ पे। एक सौ क्या 135 वाला ही भ्रष्टा है? भ्रष्टा तो ये इनकी संख्या तो बहुत कम होगी, बहुत होंगे, 100-200 होंगे, तो बस ये 100-200 लोग को निकाल के सारी भर्ती प्रक्रियाएँ हो जाएंगी? नहीं होंगी। बात याद कर लो, जो लोग एक सीरियल से एक लाइन से पास हुए हैं उनके तो नंबर संतान बोल रहा हूँ, जिन्होंने गलती की है उसका तो भैया फल तो मिल जाए ना, उनको प्रतिफल मिलना ही चाहिए। ये रिजल्ट पूरी जगह लोग लगातार भेजे पड़े हैं और इसका कहने की जांच तो होनी चाहिए, आवश्यक भी है, कार्रवाई इसकी होनी चाहिए। लेकिन मैं बोल रहा हूँ बार बार कि मीडिया को जितना ज़्यादा हो सके अपना रोल इसमें प्ले करना ही चाहिए। मुझसे जितना हो सकता है मैं उसकी चरम स्थिति तक काम यहाँ पर कर रहा हूँ अकेले दम पर। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जितने मित्रों के प्रश्न आ रहे हैं मैं उनका जवाब देता रहूँ, ताकि वो प्रताड़ित बिल्कुल ना हो। जितना हो सकता है मैं उनको पॉजिटिव एनर्जी देने की कोशिश कर रहा हूँ।
लेकिन होता है ना, जैसे मैं अगर एक बात बताऊँ व्यक्तिगत तौर पर कि जब मैं शुरू से पिछले डेढ़ वर्षों से लगातार चिल्लाता आ रहा था, जब लोग विरोध कर रहे थे बीएड का कि बीएड को निकाल बाहर होना चाहिए, मैंने क्या बोला था, एक ही बात बोली थी लगातार डेढ़ वर्षों से कि उनहत्तर हज़ार भर्ती में बीएड एक अभिन्न अंग है और उनहत्तर हज़ार भर्ती की विशेष बात कर रहा हूँ, भविष्य का क्या होगा, आने वाली भर्ती में बीएड रहेगा नहीं रहेगा कोई नहीं जानता इस बात को। इस उनहत्तर हज़ार भर्ती के पहले भी कोई नहीं जानता था कि बीएड शामिल होगा, ठीक है ना। जो एक्चुअल चीज़ है, फैक्ट है, लॉजिकल है, उस पर बात करिए। आँख बंद कर कर, आँख बंद कर कर शुतुरमुर्ग अपना गर्दन रेत के अंदर घुसेड़ देता, सोचता है उसको कोई नहीं देख रहा। ये मूर्खता नहीं करनी किसी को, ठीक है ना भैया। तो वहाँ पे सब बोलते थे कि तुम बीएड के पक्षधर हो, क्या तुम्हारे घर में कोई बीएड वाला है वगैरह वगैरह। अब मैंने जब बीटीसी पंद्रह की बाहर होने की बात करी तो मैं बीटीसी का पक्ष लेने लगा कि भैया यहाँ पे पक्ष, आप लोग सोचते हैं कि मैं पक्षपात करता हूँ, लेकिन एक्चुअल चीज़ें हैं कि जो है वो है, किसी कहने से नहीं बदल जाएगा वो चीज़ें, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं कुछ कहूँ बीटीसी के तो बोलते तुम्हारे घर में बीटीसी वाले हैं या तुम बचा रहे हो। भैया बोलने को तो कुछ भी बोल दोगे। अभी मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि CBI जांच हो, एसटीएफ की निगरानी में सारी क्रियाकलाप हो, लेकिन भर्ती रद्द स्टे ना हो, तब भी यहाँ पर बोलने वाले आएंगे, क्योंकि समाज में सब सही हो जाएं इसकी आशा हम बस कर सकते हैं, लेकिन वो पूरी तरीके से सफल हो जाए यह आपके ऊपर निर्भर करता है। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लोगों तक तो संदेश ज़रूर पहुंचाइए, और आपके कोई भी व्यक्तिगत विचार हों आप स्वतंत्र हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर यहाँ पर कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर कंसीडर करूँगा। उम्मीद करूँगा कि जिन्होंने परिश्रम की है उनके परिश्रम की, अ, फल जो है उनको तत्काल और जल्द से जल्द मिल सके। Best of luck, thank you so much.